जैहिंद सभी को राम राम भूतपूर सैनिको के लिए सब इंस्पेक्टर एसाई की जौब आ चुकी है मैं आप सभी को बता दू कि अगर आप एक्सोरिस मैन है पैंसनर है रिटाइड मैं है आवी नेवी एपोर से रिटाइड है तो इस भरती को जरूर अपलाई करें भूतपूर सैनिको के लिए मात्र इसमें पूरा रिजर्ब पोस्ट रखा गया है 10% का इसमें रिजर्ब पोस् करें और वीडियो की पीडियाफ आपको नीचे मिल जाएगी वाट्सप ग्रूप भी नीचे मिल जाएगा और सब्सक्राइब को बटन है नीचे उसको भी आज ही प्रेस कर लिए ताकि इन फ्यूचर आपको कोई भी दिक्कत ना हो मैं कोई भी वेकैंसी एक्स और इसमें के चाहिए उनकी न्यूक्तिया है डिपेंडेंट के लिए जौब है उनका वेलफेर है सब कुछ सबसे पहले यहां पर सरलोट सटीक सब्दों में बताता हूँ तो आज ही दोस्तों नीचे एक रेट कल का बटन होगा ऐसा डबबे में उसको सब्सक्राइब करें लाइक करें श आप लोग जरूर आविदन करें सबसे अच्छी जॉब आप तक कि आयिए सब इंपक्र क्या पोस्ट शरॉर्म और इंयां home efforts के तरफ से यह journal border security force के अंदर आपको job करने का मिलेगा BASF मतलब BASF SI के BASF SI आपको बनने का मोखा मिलेगा तो आप सभी के लिए vacancies निकाली गई है 2021 के लिए 22 के लिए 2020 और 21 की थी बची उई तो आप लोग को मैं बता दू कि इसमें group B की post के तरफ से निकल के क्या यह online application इसमें अप्लाई करना है जितने इलिजिबल एंट्रेस्टेट मेल एंड फ्यूमेल है all over India कहीं से भी आप बिलोंग करते हो मतलब कि एक्स और इसमें आप किसी भी परदेश राज्य किसी भी कोने परदार है जिसी वह है अप्लाई कर सकते हैं इसमें रहें का कुछ लेना देना नहीं है अगर आप एक्सरिस्टमेंट का टैग लग चुकता है अगर आप एक्सरिस्टमेंट है आर्मी नेवी एरफोर्स कहीं से भी आप लोग की से पोश्ट है एक इंस्पेक्टर की है एक स जिहान देना है किस चीज को ज्यादा फोकस करना है तो आप सभी को लेस्ट मैं एक एक चीज एकदम विस्तार से बताँगा उससे पहले बता दू कि आप लोग के लिए दो पोस्ट है एक में तीन पोस्ट है जूनियर इंजिनियर सब इंस्पेक्टर इलेक्टरिकल में और सब इंस्पेक्टर वर्स में पांच पोस्ट है अगर फिर से में बता दू अगर आप अभी तक वाट्सप ग्रूप में नहीं जूड़े हो तो नीचे वाट्सप ग्रूप है हमारा जहां पर हम हर चीज का पीडियाफ लिंक पीडियाफ जितना भी सब इंस्पेक्टर वर्ट्स सब इंस्पेक्टर की बुट्री की बात करें दोस्तों तो पेल लेवल 60 सेलरी में लगी 35400 से लेके एक लाग 12400 के बीच में आपकी रहेगी तो बहुत अच्छी सैलरी में कुछ मतलब कि आपको कन्फिूजर नहीं होना चीए आपको मैंने यह भी बता दिया BASF SI की यह जॉब है BASF के अंदर आपको बार्डर सेक्रूटी फोर्स के अंदर आपको और यह काम करना पड़ेगा काफी एक्सरिस्मेंट बार बार ऐसा भरवती ढूंड रहे थे कि हमें इंस्पेक्टर सब इस्पेक्टर टाइप की जॉब मिले अगर आप इच्छुक है आप इलिजिबल हैं आप चाहते हैं भरना तो जरूर इस वे आवेदन करें यह बिल्कुल अच्छी पोस्ट निकलके आई यह लेकिन बात याद रखे ग्रूप B की पोस्ट है वेकैंसी से लेकिन वेकैंसी तीस मई इसकी है अभी ओपनिंग डेट नहीं आए बट ओपनिंग डेट दोस्तों यह पब्लीश हो चुकिए 15 से यह सुरुवात हो जाएगी मैं फिट से बता रहूं ऑनलाइन के लिंग में 15 अप्रेल से यह अभरती स्टार्ट हो जाएगा यह अभी शॉर्ट नोटिस उन इसको आविधन करने का 30 मई इसकी अंतिम्ति थी है तो आप 15 अप्रेल को आप इस में वीडियो अप्लोड कर दूगा यह लिंक एक्टिवेट कर दूगा लिंक में प्रवाइड कर दूगा तो आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं फिर से बतादू यह 15 अप्रेल से सुरुव आगे बात करते हैं दोस्तों क्या होगी और बीजो इंपोर्टेंट जिसमें दिया गया है तो मैं सबसे पहले क्वालिफिकेशन की बात करूं तो वह पर सैन नहीं थी ब्ूतब्र सेनिकों के लिए दो यह वाला सिविलन के पोश्ट की वारे में बात नहीं करेंगे सब इंस्पेक्टर में अगर आप भरना चाहते हैं तो पास त्री ये डिप्लोमा सब ध्यान देंगे अगर आपने किया हुआ है तो जरूर आवेद्न करें अपना रिजर्व जॉब का कोटा है उसको जरूर उठाए उसका जूर इंजिनियर सब इंस्पेक्टर की भरतिया ये इस पास थ्री ये उसमें भी चाहिए डिप्लोमा इन इलेक्रिकल इंजिनरिंग फॉर्म इंस्टूट रिकोनाइज सेंटर गॉर्मेंट या इस्टूट गॉर्मेंट के बोट से आपने आपने किया हुआ अगर आपनी किया हुआ है तो जरूर आवेदन करें आगे मैं बता इंस्पेक्टर के लिए जूर इंजिनर सब इंस्पेक्टर के लिए आप लोग के लिए यह एकदम अच्छी और शांदर भरती निकल के आई है मैं फिर से एक बार आपको लोग को आगा और बताना चाहता हूं कि नीचे वाट्सप ग्रूप दिया हुआ है पीडिएफ दिय सबी मैंने इसमें आपको दे दिया अभी मैं केंडिडेट्स को और जहां से ऑनलाइन आपको भरना है उसका लिंक भी प्रोवाइड करता हूं स्टीटी पीएस स्लैस दो बार और और यहां पे चाके आप ऑफिशली इसको अप्लाई कर पाएंगे तो अगर आप इच्छू क आपको हर जगा देखने को मिल जाएगा तो मैं आपको सबसे पहले भरती बता रहा हूं अगर आप इच्छू कहें तो जरूर आप आवी रन करें इसका साथ मैं अपने सब्दों को विराम देता हूं जहीं जय भारत वंदे मात्रम